Welcome back to my channel everyone. So today uh, I will write a program to how to find the simple interest. पहले लिखेंगे include dot include studio dot h dot h उसके बाद लिखेंगे इंक्लूड कोनियो डॉट एच। जैसे कि आपको पता है स्टूडियो के हम लोग कुछ फंक्शंस यूज़ करेंगे, इसलिए स्टूडियो को कॉल किया, और कोनियो के भी कुछ फंक्शंस यूज़ करेंगे इसलिए कोनियो को कॉल किया। जैसे जैसे आप फंक्शन जिसके यूज़ करोगे आपको कॉल करना ज़रूरी हो जाता है, वरना वो एरर आ जाएगा कि this function does not have a prototype. तो उस एरर से बचने के लिए हम लोग उसको कॉल करते हैं। सो, हम लोग यहाँ इनिशलाइज़ करेंगे पी आर टी और अमाउंट मैंने लिया है। तो पहले आप इनिशलाइज़ कर दो जिस जिस वेरिएबल की आपको यूज़ है और उसका डाटा टाइप, जैसे मैंने I N T रखा है, आप डबल रख सकते हो, फ्लोट रख सकते हो, जैसा रखना है आपको वैसे रख सकते हो, पर मैंने I N T रखा है। फिर मैं लिख रहा हूँ प्रिंट एफ, मीन्स ये जो प्रिंट एफ के अंदर जो भी हम लोग डबल कोट्स के अंदर लिखते हैं तो वहाँ वो डिस्प्ले होता है यूज़र के लिए। तो हम लोग लिख हम लिख रहे हैं enter enter the principal rate and time. तो आप अलग अलग भी मांग सकते हो, मैंने एक साथ मांग लिया, वो आप पे डिपेंड करता है। फिर मैं लिखा हूँ स्कैन एफ। स्कैन एफ मतलब वो जो वैल्यूज़ यूज़र देगा उसे हम लोग स्कैन करके और किसमें, जिस एड्रेस में, जैसे एड्रेस पी मैंने इसमें जो वेरिएबल पहला वाला जो वेरिएबल है वो इसमें स्टोर होगा पी में, दूसरा आर में और तीसरा टाइम में। तो देखो मैंने इसी ऑर्डर में मांगा भी है यूज़र से, पहले प्रिंसिपल पहले प्रिंसिपल अमाउंट, फिर रेट, फिर टाइम। तो मैंने उस उस ऑर्डर में सेव भी किया है। अगर आप उसे मिसमैच कर दोगे तो जो वैल्यूज़ हैं वो गलत में सेव हो जाएंगी। फिर मैं अमाउंट फाइंड कर रहा हूँ। अमाउंट आपको पता है S I is equals to P into R into T by, तो आप वो फॉर्मूला लगा दो। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। फिर print print F the simple interest is equals to percentage D, जो वैल्यू है किसकी, जिसकी आप एड्रेस लिख दो। मैं मैंने अमाउंट का एड्रेस दिया है तो अमाउंट की जो वैल्यू है वो डी में जाएगी। अगर सो अब हम लोग सेव करेंगे तो आप सेव कर दो, किस किसी भी नाम से आप कर दो। मैंने एस पी से सेव किया, फिर कंपाइल करेंगे, ज़ीरो एरर है। अगर एरर है आप में तो पहले एरर रिमूव करो, उसके बाद रन करो। तो अगर आप देखो तो मैं एंटर, तो पहले हंड्रेड मैं एकदम आसान डालूँगा, हंड्रेड और रेट कितना फाइव एंड टाइम वन डाल देते हैं। तो अरे गेट सी एच नहीं लगाया ना, आप ये गलती ना करें, <laughs> गेट सी एच लगा दें वरना वो डायलॉग बॉक्स क्लोज हो जाता है। और क्लियर स्क्रीन भी लगा देते हैं वरना बार बार वो वो वैल्यूज़ उसमें आती रहेंगी तो दिक्कत, मतलब अच्छे से नहीं लगता। तो आप उसे क्लियर स्क्रीन कर दो। फिर से सेव करेंगे, फिर कंपाइल करेंगे, फिर रन करेंगे।
अब अब हम लोग डालते हैं हंड्रेड वन डाल देते हैं। So hundred one and one तो सिंपल इंटरेस्ट इज़ वन. तो ऐसे आप बहुत सारे प्रोग्राम्स बना सकते हो और मैं फिर एक नया प्रोग्राम लेके आऊँगा। तब तक के लिए this is Tanmay Singh signing out.